नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा punjab में रिसेंटली Sacrilege के मुद्दे पर हुई दो लिंचिंग्स के बारे में। तो ये पूरा मुद्दा क्या है, दो लड़कों को, दो युवकों को मारा गया है गुरुद्वारे में, उन्होंने बेअदबी करी थी ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। तो ये बेअदबी क्या होता है और इन लोगों को क्यों मारा गया, इसी पूरे मुद्दे को हम डिस्कस करेंगे। ये पूरा घटनाक्रम कुछ इस प्रकार से चला कि 18 दिसंबर की शाम को श्री हरमिंदर साहिब यानी कि golden temple में एक युवक ने रेलिंग कूदकर गुरु ग्रंथ साहिब के पास जाने की कोशिश करी और वहां पर जो सिक्योरिटी में होते हैं उन लोगों ने उसे अरेस्ट कर लिया, पकड़ लिया और उसके बाद वहां पर जो भीड़ है उसने भीड़ ने उसे पीट पीट कर मार डाला। अगले ही दिन 19 दिसंबर रविवार को कपूरथला जिले के एक गांव में स्थित गुरुद्वारे में अगेन एक युवक ने गुरुद्वारे के निशान साहिब यानी कि जो झंडा होता है उसको अपमानित करने की कोशिश करी और इसे भी लोगों ने पकड़कर पीट पीट कर मार डाला। तो ये पूरा घटनाक्रम 18 और 19 दिसंबर को चला, जिसने पूरे punjab को और देश को एक बार हिलाकर रख दिया। अब ये पूरा मामला क्या है, बेअदबी क्या होता है एग्जैक्टली मैं आपको बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले बस इतना बताना चाहता हूं कि आप इस lecture का पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और Pathfinder के टेलीग्राम चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सभी लेक्चर्स की अपडेट्स प्राप्त हों। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe to the Pathfinder channel. अब आते हैं Sacrilege शब्द पर। यह शब्द क्रिश्चियनिटी के इतिहास से जुड़ा हुआ है। तो क्रिश्चियनिटी में जब कोई भी पवित्र वस्तु को चर्च में नुकसान पहुंचाया जाता था, उसे तोड़ने की कोशिश करी जाती थी, तो उसे Sacrilege कहा जाता था। अगर इसका सीधा सीधा हिंदी अनुवाद मैं करूं तो यह होगा पवित्र वस्तुओं का अनादर या अपमान। तो अगर आप किसी भी धार्मिक मूर्ति या धार्मिक वस्तु किसी भी धर्म की हो, be it any religious book और be it any religious idol etcetera, अगर आप उसका अपमान करने की कोशिश करते हैं तो ये Sacrilege कहलाता है। इसी से संबंधित और भी बहुत सारे टर्म्स हैं जैसे कि Blasphemy. तो Blasphemy होता है जब आप किसी धर्म के बारे में कुछ उल्टा सीधा बोलते हैं, अनर्गल बोलते हैं, that is called Blasphemy, यानी कि धर्म के खिलाफ आप बातें बोल रहे हैं। Sacrilege में फिजिकल नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी जाती है। दोनों शब्द थोड़े से रिलेटेड हैं लेकिन एग्जैक्टली सेम नहीं है, ध्यान में रखना। पंजाबी भाषा में और सिख धर्म में इसको कहा जाता है बेअदबी। तो सेम ही चीज है, इसको बस यहां पर बेअदबी कहा जाता है। तो किसी भी सिख गुरु का अपमान या उनके खिलाफ कुछ बोलना, कोई भी धार्मिक वस्तु का अनादर, ये बेअदबी कहलाएगा। ध्यान में रखिए कि गुरु ग्रंथ साहिब जो एक किताब है उसे 11वें सिख गुरु के रूप में पूजा जाता है, माना जाता है। So it is considered to be a living guru. तो उन्हें एक जीवित गुरु के रूप में देखा जाता है। तो उन्हें ऐसा नहीं देखा जाता कि it's just a book, it is like a living Sikh guru for all the Sikh people across the world. और यही गुरु ग्रंथ साहिब श्री हरमिंदर साहिब में रखी गई है यहाँ पर, जिसे आप golden temple कहते हैं क्योंकि इसमें गोल्ड का कवर कर रखा है पूरा एक्सटीरियर पे। 18 दिसंबर को एक युवक ने इसी हरमिंदर साहिब के अंदर जाकर गुरु ग्रंथ साहिब के पास पहुंचने की कोशिश करी।
जो मेन गुरु ग्रंथ साहिब के आसपास का जो एरिया है उसको एक फेंसिंग के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाता है, एक छोटी सी फेंसिंग होती है। उसने उस फेंसिंग को कूद कर, लांघ कर अंदर जाने की कोशिश करी, अंदर पहुंच भी गया था। और ये सारा घटनाक्रम टीवी पर लाइव टेलीकास्ट हो रहा था, क्योंकि जो डेली प्रेयर्स हैं वो टीवी पर लाइव आती हैं। तो ये शाम छह बजे की बात है और उसने अंदर कूद कर फिर किरपान अपने हाथ में लेने की कोशिश करी। सेरेमोनियल लाइफ नाइफ होता है किरपान। ऑफ कोर्स वहां पर इतने सारे लोग थे तो उसे कुछ ही सेकंड के अंदर पकड़ लिया गया और उसके बाद वहां से उसे बाहर ले जाया गया। और सर्कमस्टांसेस एग्जैक्टली क्लियर नहीं है, लेकिन भीड़ ने उसे मार पीटना शुरू किया एंड उसके बाद उसकी डेथ हो जाती है। इसके अगले ही दिन जो दूसरी घटना हुई थी कपूरथला के एक गांव के गुरुद्वारे में, यहां पर भी सिमिलर घटना है। जो युवक है उसने निशान साहिब यानी कि जो सिख फ्लैग होता है, झंडा होता है, उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी, उसे शायद उतारने की कोशिश करी। The details are not exactly very clear in the news reports, but somehow he tried to disrespect the Nishan Sahib. तो यहां पर भी इसे लोगों ने पकड़कर पीट पीट कर मार डाला। अब एक बात ध्यान में रखिए कि अमृतसर में हुई घटना बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट है, क्योंकि हरमिंदर साहिब दुनिया में सिख धर्म का सबसे पवित्र स्थल है। It is the holiest place in the entire world for Sikh religion. Akal Takht यहीं पर है और हरमिंदर साहिब यहाँ है, गुरु ग्रंथ साहिब यहाँ पर है। तो ये बहुत ही religious, the most religious place है फॉर सिख रिलीजन। तो ये बात बिल्कुल अंडरस्टैंडेबल है कि सिख धर्म के लोग यहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्सा होंगे, नाराज होंगे इस पूरी घटना पर। ऊपर से ये टीवी पर लाइव टेलीकास्ट और हुआ था। तो इस घटना के तुरंत बाद ही जो punjab के डीजीपी हैं, पुलिस इंचार्ज हैं, उन्होंने कहा कि हमने इन दोनों घटनाओं को बहुत सीरियसली लिया है और इनके साथ बहुत सख्ती से निपटा जाएगा, पूरी जांच होगी। तो punjab में सामाजिक सौहार्द खराब ना हो जाए, धार्मिक माहौल खराब ना हो जाए, इसके लिए बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की पुलिस को आवश्यकता रहती है, क्योंकि पहले भी नाइनटीन एटीज़ और नाइन्टीज़ में ऐसा हो चुका है। इस मुद्दे पर एसजीपीसी यानी कि शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष, अध्यक्ष श्री हरजिंदर सिंह धमी जी ने भी ये कहा था कि ये एक बहुत बड़ी साजिश हो सकती है, it could be a conspiracy, तो इसके ऊपर जांच करने की आवश्यकता है। तो punjab सरकार ने इसके लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम को गठित कर दिया है, एसआईटी की जांच बिठा दी गई है। तो ये स्पेशल टीम जांच करेगी कि ये बेअदबी क्यों करी गई। तो ये पूरा इंसिडेंट है जिसके अंदर एक लड़के ने अंदर घुसकर इस तरह से अपमानित करने की कोशिश करी है, ये क्यों हुआ, और ये एसआईटी की रिपोर्ट दो दिन में आ जाएगी ऐसा सरकार कह रही है। इसके साथ ही punjab के उप मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि punjab में जितने भी गुरुद्वारे, मंदिर, मस्जिद, चर्च हैं, सभी में सिक्योरिटी बहुत ही टाइट कर दी जाएगी। इन सभी स्थलों पर सीसीटीवी काम कर रहे हैं, ये भी इंश्योर किया जाए। अब इस पूरे मामले को लीगल एंगल से हम देखते हैं, समझते हैं, जो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज कॉम्पिटेटिव एग्जाम एस्पिरेंट्स। लेकिन मैं मानता हूं कि नॉट जस्ट कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स, आपको एक भारत के समाज को, भारत के लॉज को, रिलीजन्स को समझने के लिए भी इस तरह के मामलों को ध्यान से देखना चाहिए। तो यहाँ पर दो तरह से कानून टूटा है। पहला, जब उस व्यक्ति ने धार्मिक स्थल पर जाकर धार्मिक वस्तुओं को अपमानित करने की कोशिश करी। इनफैक्ट सिख धर्म में तो गुरु ग्रंथ साहिब को एक जीवित गुरु के रूप में माना जाता है, इसीलिए पुलिस ने यहाँ पर केस दर्ज किया है IPC की धारा 307 के तहत, which is attempt to murder, यानी कि एक जीवित व्यक्ति को अटेम्प्ट टू मर्डर का जो केस होता है उसी प्रकार की धारा यहाँ पर लगाई गई है उस व्यक्ति पर, because Guru Granth Sahib is believed to be a living entity. और दूसरी धारा लगी है धार्मिक भावनाओं को आहत करने के लिए, and that is section 295। तो यहाँ पर दो सेक्शन है, 295 और 295 ए, दोनों लगभग सेम ही है, ज्यादा फर्क नहीं है दोनों में। 295 ओरिजिनल पुराना वाला सेक्शन है, बाद में 1927 के आसपास अंग्रेजों ने 295 ए इसमें जोड़ दिया था। तो यहाँ पर सेक्शन 295 और ए क्या कहते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति जानबूझकर डेलिबरेटली और गलत उद्देश्य से, मैलिशियस इंटेंट से धार्मिक भावनाओं को आहत करता है तो उसके खिलाफ ये धारा लगाई जाएगी और इसमें 2 साल तक की सजा है, जो 295 ए ने बाद में आगे बढ़ाकर 4 साल तक की भी कर दी थी। ठीक है, 3 साल तक की कर दी थी, 4 नहीं 3 साल किया था। तो 295 को अगर आप चाहें तो यहां पर पढ़ सकते हैं। इन दोनों ही मामलों में जिन लड़कों ने बेअदबी करने की कोशिश करी है, जो अब मर चुके हैं, उन दोनों पर सेक्शन 295 के तहत IPC के तहत केस दर्ज किया गया है और सेक्शन 307 के तहत भी। लेकिन यहां पर एक चिंताजनक एस्पेक्ट यह है कि जिन लड़कों को भीड़ ने मार दिया गया तो भीड़ के खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। पहले ऐसी जानकारी दी थी punjab पुलिस ने कि हमने भीड़ के खिलाफ भी, अननोन लोगों के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज करी है सेक्शन 307 के अंदर, लेकिन बाद में punjab पुलिस ने वो बयान जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस में रिट्रैक्ट कर लिया था। तो यहाँ पर ऑफकोर्स जब धार्मिक अपमान हुआ है तो सभी ने उसकी निंदा करी है। All political parties, every important person in Punjab, सभी ने इसके खिलाफ स्टेटमेंट दिया है। Right from parties like BJP, Congress, Aam Aadmi Party, even RSS, इन सभी ने स्टेटमेंट जारी करके कहा कि ये जो Sacrilege की घटना है ये धार्मिक सौहार्द को बिगाड़ती है और इसीलिए जल्द से जल्द न्याय होने की यहाँ पर आवश्यकता है, न्याय करने की आवश्यकता है। punjab कांग्रेस के चीफ नवजोत सिंह सिद्धू ने तो आगे बढ़कर यह तक कह दिया कि जिसने भी बेअदबी करी है उसको पब्लिकली फांसी दे दी जाए, उसको जनता के सामने फांसी दे दी जाए। इसके साथ ही punjab के उप मुख्यमंत्री सुखजिंदर सिंह रंधावा ने केंद्र सरकार को चिट्ठी लिखकर यह भी कहा है कि आर्टिकल 290, सेक्शन 295 ए में जहां पर केवल 2 या 3 साल की सजा होती है उसको बढ़ाकर 20 इयर्स कर दिया जाए, उसको बढ़ाकर 20 साल कर दिया जाए। लेकिन दूसरी ओर कई लोग हैं जो कह रहे हैं कि बेअदबी गलत है बिल्कुल, लेकिन अगर किसी भीड़ ने एक व्यक्ति की जान ले ली है, कानून अपने हाथ में ले लिया है, तो वो भी गलत है। तो lynching को लेजिटिमाइज नहीं किया जा सकता। तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने lynching की निंदा नहीं करी है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या बड़े रिलीजियस फिगर ने यह नहीं कहा है कि भीड़ ने जो इस व्यक्ति को मार दिया ये गलत था, और इस आशय में कोई केस भी दर्ज नहीं हुआ है। इसको लेकर भी कई लोगों ने चिंता जताई है। लेकिन अब ये पूरा मामला जो है बहुत ही सेंसिटिव इशू है, क्योंकि ये एक तो रिलीजियस इशू है और punjab राज्य जो है यहाँ पर सिख धर्म मेजोरिटी में है, लेकिन ध्यान में रखिए कि पूरे भारत में Sikh religion is in minority.
तो ये एक काफी सेंसिटिव इशू बन जाता है। दूसरा, punjab में 2022 में चुनाव आने वाले हैं, हार्डली 4-5 मंथ्स बचे हैं punjab में चुनाव आने में, तो ऐसे में ये मुद्दा काफी पॉलिटिसाइज भी हो सकता है। ऐसा 2017 के पिछले चुनाव से पहले भी हुआ था। 2015 और 16 में बेअदबी की कई घटनाएं हुई थी। कई गुरुद्वारों में, अ, punjab के गांवों में इस, इस तरह के इंसिडेंट्स हुए थे जब, अ, गुरु ग्रंथ साहिब कहीं से चोरी कर ली गई और उसके पेजेस फटे हुए गांव के बाहर मिले थे। तो ये घटनाएं हालांकि गांव के गुरुद्वारों में थी, लेकिन इस बार तो श्री हरमिंदर साहिब में ये घटना हुई है, तो ये काफी चिंताजनक है। और उस समय भी इसको लेकर काफी पॉलिटिक्स हुई थी, काफी सारी जांच भी हुई, लेकिन आज दिन तक वो मामले पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। उस समय भी एसआईटी का गठन किया गया, एक दो व्यक्तियों को अरेस्ट भी किया गया था, लेकिन एक व्यक्ति की जेल में मृत्यु हो गई। कुल मिलाकर ये किसने किया, कोई साजिश थी, कोई सोची समझी किसी की साजिश थी, या फिर, अ, कोई मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति अंदर चा-, जाकर ये घटना करके आ गया था। क्योंकि अभी भी जो कपूरथला वाली घटना है वहां पर यह बताया जा रहा है कि जो व्यक्ति जिसने ये किया ही वॉज मेंटली अनस्टेबल। अ, कुछ लोगों ने ऐसा क्लेम किया है, उसके परिवार वाले सामने आए हैं। कुल मिलाकर ये पूरा मामला punjab के लिए एक बहुत ही सेंसिटिव इशू है। NCRB जो अपना डेटा जारी करता है उसमें रिसेंटली अभी इस तरह के 295 वाले जो केसेस होते हैं वो भी दर्ज होने लगे हैं, तो उनका रिकॉर्ड भी हमारे सामने है। punjab में 2017 से 2020 के बीच में टोटल two hundred and, uh, sorry, seven hundred and twenty one cases sacrilege के दर्ज हुए थे। जस्ट इमेजिन, 700 से भी ज्यादा केसेस धार्मिक भावनाओं को नुकसान पहुंचाने के दर्ज हो चुके हैं। इसमें सभी कुछ शामिल हैं, सिख धर्म के खिलाफ या इस्लाम या हिंदू धर्म, एवरीथिंग इज, uh, इंक्लूडेड, जिसमें से अप्रोक्सीमेटली 400 प्लस जो हैं ये सिख धर्म से रिलेटेड हैं। लेकिन इन 400 से भी ज्यादा मामलों में कहीं पर भी ऐसी पनिशमेंट नहीं दी गई है जिससे एक बहुत ही सख्त संदेश जाए लोगों के मन में कि अगर बेअदबी होती है तो उसके खिलाफ कानून काम कर रहा है। कई केसेस के अंदर पुलिस को जांच में कुछ नहीं मिला, कुछ केसेस में जहां पर कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया, ज्यादातर जगह ये पाया गया कि जिस व्यक्ति ने बेअदबी करी वो मानसिक रूप से बीमार था, विक्षुब्ध था और इसीलिए उसे छोड़ देना पड़ा या उसको कोई सख्त सजा नहीं हुई। और सजा है तो भी मैक्सिमम कितनी, 2 या 3 साल की सजा है। तो ऐसे में punjab से लगातार डिमांड आ रही है कि Sacrilege के लिए सजा को 20 साल कर दिया जाए। उसके लिए punjab की विधानसभा ने एक कानून भी पारित किया था, लेकिन वो कानून राष्ट्रपति के द्वारा साइन नहीं किया गया। It did not receive the presidential assent. उसमें यह कहा गया था कि अगर कोई सिख धर्म के, अ, धार्मिक भावनाओं को आहत करता है इस तरह से तो उसमें 20 साल की सजा का प्रावधान होगा, लेकिन प्रेसिडेंट ने उसे, अ, साइन नहीं किया था। कुछ साल पहले की ये बात है, लेकिन अब फिर से डिमांड उठी है कि इस कानून को फिर से लाया जाए। अब अक्टूबर 2021 में, यानी कि 2 महीने पहले भी एक lynching की घटना हुई थी, ये काफी चिंताजनक है। तो जो फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा था दिल्ली के पास, वहां पर निहंग सिखों ने एक, अ, व्यक्ति को लिंच कर दिया था, उसका हाथ भी काट दिया गया था क्योंकि उसने वहां पर स्थित गुरुद्वारे में बेअदबी करी थी।
तो ये भी एक काफी चिंताजनक विषय है कि लोग लिंच कर रहे हैं और ये नॉर्मलाइज हो रहा है, यानी कि किसी को मार देना नॉर्मलाइज हो रहा है। डेफिनेटली जो बेअदबी करता है वो गलत है, लेकिन अगर किसी को मारा जा रहा है कानून अपने हाथ में लेकर तो वो भी गलत है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है कमेंट में जरूर बताइएगा। अब जहां तक बात है भारत में सख्त कानूनों की, तो देखिए दुनिया में कई कंट्रीज हैं, स्पेशली इस्लामिक कंट्रीज, जहां पर Blasphemy लॉज बहुत ही स्ट्रांग है। Blasphemy का मतलब क्या है? ईश्वर की निंदा। तो इन कानूनों को ईश निंदा कानून कहा जाता है। तो ऑलमोस्ट 71 कंट्रीज में दुनिया में इस प्रकार के कानून है जहां पर अगर आप भगवान, ईश्वर, अल्लाह किसी के खिलाफ अगर आप कुछ कहते हैं, कोई टिप्पणी करते हैं तो आपको सजा हो सकती है। कहीं पर सजा 6 महीने की है, कहीं 1 साल, कहीं 2 साल, कहीं पर मौत की सजा और फांसी की सजा भी है। कई इस्लामिक कंट्रीज के अंदर blasphemy is punishable by death, for example Pakistan. तो पाकिस्तान के अंदर Blasphemy लॉ, लॉ बहुत ही स्ट्रांग है। इनफैक्ट पाकिस्तान का कानून है वो हमारा ही IPC वाला सेम है, क्योंकि वहां भी अंग्रेजों का ही IPC फॉलो किया जाता है। तो जो original British Indian penal code आया, ब्रिटिश टाइम पीरियड में इंडियन पीनल कोड आया था, वही section 295 पाकिस्तान में भी होता है। तो पाकिस्तान में 295 को उन्होंने अमेंड किया, 295 ए, फिर आया 295 बी, फिर आया सी। तो बी में पाकिस्तान में कह दिया गया कि 20 साल की सजा होगी और सी के तहत मौत की सजा का भी प्रावधान है। तो आपको मालूम ही होगा कि रिसेंटली पाकिस्तान में एक केस हुआ था जिसमें श्रीलंका के व्यक्ति को लिंच कर दिया गया था वहां पर भी। तो इस प्रकार से पाकिस्तान में भी बहुत ही स्ट्रिक्ट कानून है Blasphemy के, लेकिन ये ज्यादातर इस्लामिक कंट्रीज में आपको इस तरह के कानून देखने को मिलेंगे। Most of the Christian countries, Christian majority countries, they have removed blasphemy laws. जहां पर स्टेट रिलीजन इस्लाम है, इस प्रकार के कई देश हैं, ऑलमोस्ट 48 कंट्रीज हैं जो मुस्लिम मेजोरिटी हैं, उनमें से लगभग सभी में Blasphemy लॉ है, लेकिन हर जगह ईश निंदा का जुर्माना मौत की सजा से नहीं देना पड़ता है। कुछ देशों में मौत की सजा है, जैसे कि Iran, Afghanistan, Pakistan, Saudi Arabia, इनमें मौत की सजा डेफिनेटली है। तो यहाँ पर Blasphemy लॉज को स्ट्रॉन्ग करने के लिए भारत में भी इस प्रकार की घटनाओं के बाद समय-समय पर मांग आती है कि 2 या 3 साल नहीं बल्कि 20 साल की सज़ा या फिर तीस, अ, 10 साल की सज़ा बढ़ना चाहिए। मतलब Blasphemy लॉ जो है इंडिया के अंदर स्ट्रांग होना चाहिए और इंडिया में इससे डील करने के लिए आर्टिकल 295 ही है। तो इसमें अमेंडमेंट को लेकर पहले भी डिमांड हो चुकी है। तो इसी के साथ ये क्लास आज हम समाप्त करेंगे। पीडीएफ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर मुझसे और Unacademy के अन्य एजुकेटर्स से आप लाइव पढ़ सकते हैं। मेरा अभी पॉलिटी का एनसीईआरटी कोर्स ऑनगोइंग है जिसमें हम पॉलिटी को काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस कर रहे हैं। So you can join this course by clicking on the link below. Plus classes को ज्वाइन करने के लिए आपको प्लस या आइकॉनिक दोनों में से कोई एक सब्सक्रिप्शन लेना जरूरी है। जो भी सब्सक्रिप्शन आप लेंगे उसमें 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। 23 दिसंबर को एनुअल प्राइस हाइक हो रहा है, इससे पहले आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और हमारे नए बैचेस हर वेडनेसडे को बनते हैं, तो 22 दिसंबर से नए बैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं। 3 फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका फायदा जरूर उठाइए। सभी कोर्सेज ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं। You can check out the link below in this video. Description में जो पहला लिंक है वो आपको ईएमआई के बारे में बता देगा। आइकॉनिक सब्सक्राइबर्स के लिए हमारा एक लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म है, इसका फायदा उठाइए। हर रविवार को कॉम्बैट होता है, कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आप स्कॉलरशिप पर ये सभी कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। Thank you very much for watching this. Have a great day.